एक तो आ, मैं लेफ्टिनेंट गवर्नर और उनकी एडमिनिस्ट्रेशन से, जम्मू कश्मीर के लोगों की तरफ से, कश्मीर की तरफ से उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने यहाँ के जज्बात को समझकर जो उन्होंने एक ऑर्डर, जिसको वो कहते हैं कि नहीं जी ये ऑर्डर नहीं था रिगार्डिंग बोवाइन एनिमल्स कुर्बानी के लिए, अब जैसा भी था वो वैसा था, हम सब ने उस पर अपना एतराज़ात जताए और वो शाम तक वो वो, वो ऑर्डर को वापस ले गए। Thank you very much Lieutenant Governor and the administration. मैं इतना ही अपने फाजिल दोस्त A.S. Dulat साहब से कहूँगा और सबसे कहूँगा, please do not underestimate the power of 370 and don't underestimate the power of the people of Jammu and Kashmir and Ladakh. 370 कहीं नहीं गया। जब ऐसे आप बात करते हैं 370 के बारे में तो हमको लगता है कि आप सब आ, ये कर रहे हैं, माननीय सुप्रीम कोर्ट की तौहीन कर रहे हैं आप। ये मामला सुप्रीम कोर्ट के ज़ेर गौर है। आपको किस तरह मालूम है जी ये कभी वापस ही नहीं आएगा? क्या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच लगा हुआ है उन्होंने आपको बोला है? ये मैं सिर्फ दुलत साहब के लिए नहीं बोल रहा हूँ, ये मैं उन सब तमाम हजरात के लिए बोल रहा हूँ, चाहे वो बीजेपी से ताल्लुक़ रखते हैं, चाहे किसी भी खीमे से ताल्लुक़ रखते हैं, जो वो इंप्रेशन हमेशा देते रहते हैं जी 370 तो अब गया, कहाँ गया भाई? 370 हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन का एक एक अंग है, हिस्सा है, उसको आप नहीं निकाल सकते हैं बाहर। आपने पार्लियामेंट के जरिए कोशिश की, आपने एक डिसीजन लिया, पार्लियामेंट के जरिए डिसीजन लिया आपने कॉन्स्टिट्यूशन को तोड़कर। आप ये मत कहिए कि 370 जी खत्म हो गया। कहां खत्म हो गया? किसने कहा है ये? मैं उनसे दो ही बात कहूंगा। एक तो नंबर उन्होंने तीन सौ सत्तर पे बात की, 370 का केस बाजाब्ता तौर पर वहां पे पड़ा हुआ है। It is under the purview of the honourable court, they have not sat on it. और हमारा मानना है जिस दिन भी वो उस पर बैठेंगे, जब भी बैठेंगे, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट, क्योंकि पूरी दुनिया उन पर नजर रखी हुई है 370 पर, और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का एक महत्वपूर्ण जगह है सारे वर्ल्ड में as one of the finest bodies of judiciary. और हमें पूरा उम्मीद है जम्मू कश्मीर के लोगों को कि Honourable Supreme Court of India will do justice as per the constitution. और 370 को वो, और एक चीज़ और कि दुलत साहब ने जो कहा है कि हम कश्मीर, जम्मू कश्मीर और दिल्ली बात करेगा, ज़रूर बहुत अच्छी बात है जो आप ये कह रहे हैं कश्मीर के मामले में, मगर सिर्फ जम्मू और कश्मीर के लोग नहीं, जम्मू कश्मीर के मामले को हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच इनको ये बात करनी पड़ेगी, क्योंकि इतना खून खराबा अब हुआ है, एक न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है इस वक्त Kashmir. Sir till we don't, जब तक जम्मू, कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बल्तिस्तान, मुजफ्फराबाद, उनकी आप जानकारी हासिल नहीं करेंगे, जम्मू कश्मीर का मामला न कभी हल हुआ न कभी हल होगा।